CSK और RCB के बीच IPL 2024 का ओपनिंग मैच खेला गया। इस मैच में पीली जर्सी वाली टीम CSK ने 6 विकेट से जीत हासिल की। लेकिन इस मैच के दौरान विराट कोहली को क्या हुआ जो वो rachin ravindra पर भड़क गए। ये थोड़ा हैरान करने वाला था कि आखिर RCB का खिलाड़ी CSK के प्लेयर पर इस तरीके का नाराजगी कैसे जाहिर कर सकता है, लेकिन ऐसा हुआ। दरअसल विराट कोहली का एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें वो चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाज rachin ravindra को आउट होकर वापस लौटते समय कुछ कहते नजर आए। CSK की पारी के सातवें ओवर की आखिरी गेंद पर RCB के स्पिनर कर्ण शर्मा ने rachin ravindra को रजत पाटीदार के हाथों कैच आउट करा दिया। rachin ravindra 15 गेंदों में सैंतीस रन बनाकर आउट हुए। रचिन जब क्रीज पर डटे तो उन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी से RCB के गेंदबाजों के छक्के छुड़ा दिए। rachin ravindra ने इस दौरान तीन छक्के और इतने ही चौके लगाए। जब आउट होकर मैदान से बाहर जा रहे थे तो RCB के दिग्गज बल्लेबाज विराट कोहली ने उन्हें सेंड ऑफ दिया। विराट की ये हरकत कैमरे में कैद हो गई। इस घटना का वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर जमकर वायरल भी हो रहा है। आपको बता दें कि विराट कोहली के इस जेस्चर की जमकर आलोचना भी की जा रही है। इसके अलावा इस मैच में CSK की टीम ने शानदार अंदाज में RCB को छह विकेट से हरा दिया, जिसके बाद आईपीएल का एक बड़ा रिकॉर्ड भी टूट गया। CSK के खिलाफ मैच में RCB के कप्तान फैफ डुप्लेसिस ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। RCB की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ तिहत्तर रन बनाए, लेकिन RCB की ओर से किसी भी प्लेयर ने अर्धशतकीय पारी नहीं खेली। टीम के लिए अनुज रावत ने सबसे ज्यादा 48 रन बनाए। इसके अलावा दिनेश कार्तिक ने 38 रनों का योगदान दिया। वहीं फैफ डुप्लेसिस ने शुरुआत अच्छी की, लेकिन 35 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। इसके अलावा उम्मीद थी कि विराट कोहली टीम के लिए खड़े रहेंगे, लेकिन 21 रन पर उन्हें मुस्तफिजुर रहमान ने चलता किया। दिनेश कार्तिक और अनुज रावत की पचानवे रनों की पार्टनरशिप की वजह से RCB की टीम एक सौ तिहत्तर रन बना पाई, जिसके जवाब में शिवम दुबे और रविंद्र जडेजा की शानदार बैटिंग की वजह से CSK ने यह मुकाबला अपने नाम कर लिया। चेन्नई के टॉप ऑर्डर में सभी बल्लेबाजों ने अच्छा योगदान दिया। गायकवाड़ 15 रन बनाकर आउट हुए, लेकिन rachin ravindra ने 15 गेंदों में सैंतीस रन बनाने में कामयाब रहे। अजिंक्य रहाणे ने 19 गेंदों में 27 रनों की पारी खेली। डेरिल मिचेल ने भी 22 रनों की पारी खेली। शिवम दुबे और रविंद्र जडेजा ने भी कमाल की बैटिंग की और मैच को फिनिश किया। दुबे ने नाबाद 34 और जडेजा ने नाबाद 25 रन बनाए। RCB के इस हार के साथ ही रन रेट में बड़ा अंतर देखने को मिला है। चेन्नई की जीत के बाद run rate plus zero point seven seven nine है। वहीं हार के बाद RCB का net run rate minus zero point seven seven nine है। इसी के साथ पॉइंट्स टेबल पर चेन्नई की टीम अब टॉप पर पहुंच गई है। आपको बता दें कि RCB ने साल 2008 में चेपॉक स्टेडियम में चेन्नई के खिलाफ मैच को जीता था। इसके अलावा अब 16 साल हो गए लेकिन अभी भी चेपॉक स्टेडियम में RCB का परचम नहीं लहरा पाया। क्या लग रहा है आपको कि आने वाले वक्त में RCB की टीम किस तरीके से मैच को खेलती है? कमेंट सेक्शन पर अपनी राय जरूर शेयर करें। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि एक भी खबर मिस ना होने पाए।